असंभो अनुच असंभो यह हुई नहीं सकता मुझे खेद है मैं तुमारी इच्छा को ठुकरा रहा हूँ परन्तु इसका मुझे हर्च भी हो रहा है कि मैं अपनी अंतरात्मा की पुकार को सुन रहा हूँ असुर लोग के सिहासन पर तुम ही बेठोगे असर लोग के समराथ तुम ही बनोगे अनुज पिंद कि आप मेरे जैश बाता है पिदाशी की जैश पुत्र है परंपरा ये ही है कि ridha की विर्ट्य के उपर उसका जैश पुत्र ही उसका स्थान लेता है मुझे तो ग्याती नहीं था कि मैं असुरलोग समराट का पुत्र हूँ मैं तो यह समझता रहा कि मैं कामरूप नरेश का पुत्र हूँ परन्तो पुत्र अब तो तुम्ही यह क्यात हो चुका है कि तुम्ही मेरी जेश्ट पुत्र हो और पुत्र प्रल्लाद के जेश्ट भड़ाता भी अब तो तुम ही इस परिवार के बढ़े हो बढ़ा आयू से नहीं बुद्धी से होता है और मेरा अनुज बुद्धी में मुझसे आगे हैं उसे महान है मैं के विल इतना जालता हूं कि आप मेरे जैश्ट ब्राता है और जैश्ट ब्राता के रहते छोटे भाई को यो राजवनने का आजिकार नहीं तुमारा जैश्ट ब्राता तो उसी दिन मर गया था जिस दिन उसे काले विशले नाग ने डस लिया था उसके मृत शरीर से जो जीवित शरीर उठा था वो तो तुमारे अनुयाई का तुमारे शद्धालू का शरीर था तुमारे जैश्ट ब्राता का शरीर नहीं अनुझ परंतु पुत्र नहीं माताश्री ये एक ऐसा सत्य है जिसमें किन्तु और परंतु के लिए कोई स्थान नह कि सिंगासन के उत्तरादिकारी का चुनाव आयू नहीं योग्यता के आधार पर होना चाहिए प्राताशी आशुरुण की परमपरा नीबाना भी हमारा धर्म है परमपराइं हम बनाते हैं यदी हम ही इने बनाते है तो हम ही इने तोड़ भी सकते हैं यदि असुर लोग वाश देखेके में तुम्हारा जेश्ट वराता हूँ, मैं तुम्हें आदेश देता हूँ, असुरलोग के सिंगासन पे विराज मान हो जाओ असुरलोग का राजपाट सवालो, पुत्र यह नहीं मानेगा राज सिंगासन सूना नहीं रहना चाहिए यदि पुत्र आहलाद की यही इच्छा है तु जाओ और तुम भी मुकुट धारन करो अब प्रजा अपने नए समराट को देखने के लिए व्याकुल हो रही है इसे मेरा भी आदेश संजु पुत्र अयुष्मान भव पुत्र मैं मां हूं धर्ती मां अधिकार प्राप्त करना जितना कठिन है अपने अधिकार का त्याग करना भी उतना ही बलकि शायद उससे भी अधिक कठिन है जेश्ट पुत्र होने के नाते फिरने कशिपो के सिंगहसन पर अहलाद का ही अधिकार था परन्तो उसे याद था कि प्रहलाद में उस पर क्या उपकार किया था और वो जानता था कि प्रहलाद कितना महान है इसलिए उसने अन्रोध किया कि प्रहलाद ही असोर लोग का समराट बने और प्रहलाद ने भी राजा बनते ही सिद्ध कर दिया कि आहलात का त्याग अनुचित नहीं था परन्तु राजा बन जाना सरल है पर इस महानपत की मर्यादा बनाए रखना कठिन है प्रहलाद में कई वर्ष बड़ी योग्यता से राजधर्म निभाया पर उसकी परिक्षा की घड़ी अभी आनी शेश थी और वो घड़ी आही गई सावधान, सावधान, असुर कुल भूशन, कयाधु नंदन, रजा वचल, महान्यायवादी, करुणा मूर्थी महराज प्रहलाद, महारानी ध्रिती समेट मधार रहे हैं प्रणाम करता हूँ ब्राताश्री, अईश्मान भूँ प्रणाम भ्राताश्री, सोवध्योति भाव मुखे शिशु को देखकर, जिस प्रकार माता, उसे दूद पिलाने दौड़ती हैं सुखे पेड़ पौधों को देखकर, माली, जिस प्रकार जल लेकर दौड़ता है उसी प्रकार, यदि प्रजा के कष्टों का समाचार सुनकर, राजा न दौड़ पड़े, तो उसके राजा होने पर धिकार हैं मेरे राज में अधर्म और अन्याय के लिए कोई स्थान नहीं भय और आतं का युग समाप्त हो गया है मेरे राज में राजनीती का धर्म होगा किन्तु धर्म की राजनीती नहीं होगी माहराज दुआई है महराज, महराज थैख ही अपनी सैनीको का अन्याय मुझे व्यर्थ में सता रहे हैं उससे मेरे नवजात जीचू चीन रहे हैं सैनीको एक माता से उसका पुत्र चीन लेना हत्या से भी गंभीर अपराद माना जाएगा और यदि यह प्राज सिध्ध हो गया तो तुम्हें प्राणदंड भी मिल सकता है हां महराज इन्हें प्राणदंड मिलना ही चाहिए महराज हमने यह बच्चा नहीं चीना है यह स्त्री इस स्त्री से बच्चा चीनने का प्रयास कर रही थी हां महराज यह दूसरी स्त्री कौन यह जूट है महराज यह नवजाज शिशू मेरा पुत्र है क्या जूट बोल रही है महराज नहीं महराज मैं सत्य बोल रही हूं मैंने इस बालक को नौ महीने अपनी कोग में रखा है मैंने इसे जर्म दिया है महराज यह मेरा पुत्र है नहीं महराज यह जूटी है पांच है मैं इस बच्चे की मा हूँ, कृपा मुझे मेरा बच्चा दिलाए न्याय कीजिए महराज, आज अपके न्याय का डंका चारों और बज रहा है मुझे न्याय चाहिए महराज, मुझे न्याय चाहिए महराज, अब आपने इन दोनों पक्षों की बात सुन ली है हम इन दोनों स्रीयों को लड़ते देखकर इस शुशू और इनको ले आए हैं महराज अब आप ही इनका न्याय कीजिए कि इन दोनों में इसकी वास्तुविक माता कौन है मौन क्यों धारन कर लिया महराज न्याय करने में विलम क्यों न्याय होगा कल यहीं इसी सभागार में ये शुशू अपनी वास्तुविक माता की गोद में होगा तब तक इन दोनों देवियों को महिला संग्रक्षन ग्रहे में रखा जाए और इस शुशू को राज माता कयादू के निरिक्षन में दे दिया जाए प्रणाम माते आयुशुमान भव पुत्र अखन सभाके वती भव बहुत उत्सुख दिखाए दे रहे हो पूत्र हा माते और यदि आप आज सभागार में होती तो आपको ये प्रश्ण पूछने की आवशक्ता ही नहीं पड़ती मैं जान बूच कर नहीं आई थी पूत्र आप सत्य कहती है माते और आज वास्तव में मेरे लिए एक कड़ी परीक्षा का दिन है और इस परीक्षा के लिए मुझे आपके पारमर्श की आपकी साहता की आवशक्ता है इस संकट को बिना आपकी साहता के मैं पार नहीं कर सकता माते ऐसा कौन सा संकट खड़ा हो गया है पूत्र उस संकट का एक छोटा संकेत मैं आपकी सेवा में पहले ही भीज चुका हूं यही तो है मेरा संकट माते यही है मेरी परीक्षा क्या समस्या है पूत्र समस्या यह है माते कि इस शिशू के साथ दोस्त्री आई है और प्रतेक का कहना है कि वही इसकी माता है आप यह शिशू स्वयम तो बता नहीं सकता कि इसकी माता कौन है और मैं भी यह निर्णे लेने मैं असमर्थ हूं कि उन दोनों में से कौन सच बोल रही है और कौन जूर्थ यह तो बहुत सरल नेलने हैं पुत्र शिशु की भूख वास्तव एक तागा नेलने कर देगी इस शिशु को दोनों स्त्रियों के पास भेज दो जो इसको अपना दूद पिला कर शान कर देगी वह नहीं उसकी माता हो आपका परामर्श बहुत उत्तम है माते परन्तु जब आपने यह परामर्श दिया है तो मेरी विनिती है कि शिशु को उन दोनों स्त्रियों के पास भी आप ही ले जाएं और देखें कि उन दोनों में से कौन इसे दूद पिलाती है फिर तो यह निर्ण कि असुलोग सम्राज की यही सहायता करके मुझे प्रसनता होगी जलो अब माता इस समस्या का समाधान अवश्य कर देंगे क्या हुआ क्या हुआ चुप हो जा मेरे लाल चुप हो जा मेरे चंदा शिशु भूख से व्याकुल है नजाने कबसे उसे दूद नहीं मिला यदि तुम इसकी माता हो तो फिर उसे दूद पिलाकर शान करो ना हाँ महरानी अवश्य मेरा लाल भूग से बिलक रहा है हो ना हो शिशु की माता यही है सत्य है महरानी क्यों महरानी ऐसा किस अधार पर कह रही है अब देख नहीं रही हो भूखा शिशु कितने प्यार से इसका दूद पी रहा है क्या यह इसका प्रमाण नहीं कि यही इसकी माता है यह तो अन्याय है महरानी क्यों आपने स्वयन देखा कि बालक भूग से बिलक रहा था यदि इस अवस्था में कोई भी इस्त्रियों से दूद पिलाती तो वह पीने लगता तुम कहना क्या चाहती हो यही यदि दूद पिलाना ही माता होनी का प्रमान है तो फिर मुझे भी अफसर दिया जाए यदि य शिशु को इस महला की गोद में दे दिया जाए जो आज्या महरानी लाओ शिशु मुझे दे दो झाल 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 माते क्या हुआ माते हो गया निर्णे किसने दूद पिलाए शिशु को क्या आपने जान दिया कि शिशु की माता कौन है नहीं पुत्रे मैं स्वयम दुविधा में पड़ गई मैं समझा नहीं माते मैं शिशु को लेकर दोनों स्त्रियों के पास पहुची यह देखकर मेरे आच्चेरी की सीमा न रही कि शिशु ने बारी पारी दोनों का दूद पिया वह बहुत भूखा था उसकी भूख तो मिट गई परन्तों मेरे लिए यह नेड़े करना कठीन हो गया कि शिशु की वास्तविक माता कौन है शिशु को दूद पिलानी की कसोटी पर दोनों ही पूरी उत्री यदि मेरे विश्णू मेरी परिक्षा इसी प्रकार लेना चाहते हैं तो यही सही लगता है मेरे पुत्र की परिक्षा की श्रेंकला कभी समाप्थी नहीं होगी पिचारा उस समय से परिक्षा दे रहा है जबसे माता के गर्ब में आया था और उसी समय से हर तपस्या में वो सहावी हो रहा है जन्म से म्रत्युत परिक्षाओं से जूजना ही तो जीवन का सौंदर्य है महादेवी जीवन के हर ख्षन अपने अस्तित्व का प्रमान देने के लिए परिक्षाएं तो देनी ही पड़ती है महादेवी यदि परिक्षाएं ना हो तो जीवन सपाट और नीरस बन जाए वास्तविक माता कौन है मेरा पुत्र तो पुरुष है वो यह कैसे पैचान पाएगा यही तो ज्ञान की कसोटी है महादेवी एक ज्ञानी व्यक्ति वही होता है जो यदि किसी प्रशन का उत्तर नहीं जानता तो चहू और देखता है दूसरों के अनुभवों से और दूसरो के ज्ञान और अनुभवों से और दूसरों की चिंतन शक्ति से स्वयम अपना ज्ञान भी तो बढ़ाया जा सकता है और एक राजा के लिए यह नितान तावर्शक है मुझे तो उल्चन हो रही है कमल लेन महादेवी आप प्रल्हाद की चिंतन शक्ति पर विश्मास देखिये तो सही कि प्रल्हाद में इन परिस्तियों से निपटने की कितनी ख्षमता है तो तुम दोलों अब भी यही कहती हो कि तुम्हे इस शिशू की माता हो और दूसरी जूटी है मैं इस इस्त्री के विश्य में नहीं जानती पर यह शिशू मेरा पुत्र है यह इस्त्री जूटी है और तुम क्या कहती हो महराज यह दुर्भाग है कि एक माता को अपना मात्रुत्व सिद्ध करना पड़े पर मैंने इस शिशू को जल्म दिया है महराज मेरी समझ में नहीं आ रहा कि निड़ने करने में देर क्यों हो रही है राजमता स्वैम देख चुकी है कि शिशू नो मेरा दूद्ध पिया था अब और अधी परमान की क्या वशकता है स्री शिशू ने दूद इसका भी पिया था अब स्वैम माता है महराणी आप तो जानती है कि बूख में शिशू के क्या दशा होती है शिशू ना जाने कब से बूख आता इसलिए हम दोनों का दूद पी गया सभी सभासत ध्यान दे इस विवात का अंत अब हो ही जाना चाहिए न्याय में विलम अन्याय होता है इस विवात को हर ढंक से जाचने के उप्रांत मैं इस निशकर्ष पर पहुंचा हूं कि ये निर्णय करना कठीन ही नहीं असंभव है कि इन दो नारियों में इस शिशू की वास्तविक माता कौन है और ये शिशू किसको दिया जाए अब केवल एक ही उपाय रह गया है सेना पती अग्यास लोग समराट वधिक को बुलाय जाए आग्यास अमराट सेवक उपस्थित है क्योंकि ये सिध नहीं हो पा रहा है कि शिशू की वास्तविक माता कौन है कि मेरा निर्णय है कि शिशू के शरीर के दो टुक्डे कर दिये जाए अधा एक को अर अधा दूसरी को दे दिया जाए रधिक के शिशू के दो टुक्€ कर दो जो आ गया के लौः है महाराच नहीं इस शिशू कि दो टुक्डे नखीजे ये शिशू इस तरी को ही दे दीजे मुझे नहीं ही मैं आपके हाथ जोड़ती हूँ इस शिशु को इसे ही दे दीजिए देख लिया माहराज सत्य सामने आ ही गया मैं ना कहती थी यह शिशु मेरा है इसकी मां मैं हूँ यह इस तरी तो जोटी है जोटी वो नहीं जोटी तुम हो मैं आप क्या कह रहें अब तो सिद्ध भी हो गया है हाँ सिद्ध हो गया तुमने स्वैम सिद्ध कर दिया कि तुम इस शिशु की माता नहीं हो तुमने इसे जर्म नहीं दिया है संसार की कोई माता ये सहन नहीं कर सकती कि उसकी आँखों के सामने उसके शिशु के दो टुक्रे कर दिया जाएं यदि ऐसा हुआ तो इस संसार में प्रले आ जाएगी जिसने जर्म दिया हो वो तो अपने शिशु की हत्या पर धर्ती आकाश एक कर देगी जब इस महिला ने रोकर कहा कि इस शिशु के दो टुक्रे न किया जाएं उसी समय सभी के अंतरात्मा पुकार उठी माना होती तो इस दुष्टा की भाती इस शिशु का एक टुक्रा लेकर संतोश कर लेती चुक बैड़ जाती मेरा निर्णे ये है कि इस शिशु को इसकी वास्तविक माता को दे दिया जाए और इस जूटी का सिर्व धर से अलग कर दिया जाए हमारे आग्या का पालन हो जो आग्या महराज तुम्हारी को यांति मिच्छा हो तो व्यक्त कर दो पूरी की जाएगी कोई इच्छा नहीं महराज मृत्य हुई मेरी पहली और अंति मिच्छा थी सुब पूरी हो रही है क्या कहना चाहती हो तो यह वदिक मेरा वद नहीं करेगा तो मेरा पती मेरा वद कर देगा क्यों ऐसा कौन सा अप्रयाप किया है तुमने महाराणी महराणी जब मैघरववधी थी उसी समय मेरे पती ने मुझे चैतावनी दी ती कि उससे केवल पुत्र चाहिए पुत्री नहीं, जब मैं शिशु को जनम देने के लिए माय के चली, तो उसने फिर कहा, कि यदि मैं पुत्र को लेकर उसके घर लोटी, तो वेह मेरा बद कर देगा, फिर, फिर क्या राजमाता, मेरे भागे में पुत्री को जनम देना लिखा था, मैंने कन्या को जनम दिया, मैं अपनी पुत्री अपनी माता को सौपी और इसका पुत्र लेकर भागना चाहा है महराज इस वधी को आदेश दीजे के मेरी दुखत कहानी का अंत कर दे अपराधी ये नहीं वास्तविक अपराधी तो इसका पती है नहीं देवी वास्तविक अपरादी ये समाज है जो बालक को कन्या पर प्राथ्मिक्ता देता है वो विचारधारा है जो पुत्र को पुत्री से स्रेश समझती है धिकार है उस समाज को, जो इतना भी नहीं समझता कि यदि कन्याओं को समाप्त किया जाता रहा, तो ये संसार और जीवन का अंध हो जाएगा धिकार है उस समाज को, जो ये भी नहीं समझता कि आज की कन्या कल की माता है धिकार है उस विचारधारा को, जिसे इतना विज्यात नहीं कि नारी संसार के शिखर पर विराजमान है, उसी से संसार बसता है, और संसार चलता है, पुत्र और पुत्री में अंतर करने वाले राश्ट्र के विद्रोही है, सभ्यता के विद्रोही है, धर्म के बैरी है, कि इस दुख्यारी महिला को मैं एक शमा प्रदान करता हूं क्या लाप महाराज मेरा पती मुझे कन्या को जनम देने के करण जीवित नहीं छोड़ेगा जैना पती आग ये समराठ। इस नारी को इसकी पुत्री सहिद। इसके पती के घर पहुंचाया जाएं। और इसके पती को हमारी और से चेतावनी दी जाये, कि यदि उसने अपनी पत्नी या पुत्री को दनिक भिकस्ट पहुंचाया तो उसे बहुत कठोर दंड डिया जाएगा। है आपने सच कहा था पुत्र वधू धृति की प्रति क्रिया को कशोटि बनाकर उचित नढ़ने दिया कि महादेवी किसी भी व्यक्ति को तैरना तभी आ जाता है जब वो जल में गिर जाता है कि आपके पुत्र प्रल्हाद ने भी विकट परिस्थितियों का सामना किया तभी उसका विवेक जागा जिस प्रकार कुंदन बनने के लिए सोने को पहले अगनी में तपना पड़ता है उसी प्रकार किसी भी व्यक्ति को अपनी भीतर की इक्षमताओं को जानने के लिए परि जती एक नारी को इसका सारा शॿय तो दैथ्यगरु शुक्राचार्य को जाता है महादेवी और इसी से उनका अस्तित्व भी सिद्ध होता है कि मैंने आप से कहा था ना कि धैथ्या गुरु शुक्राचार्य बाहर से दिखने में कितने ही स्वारत्षी और दुर्ग कीू नह खाइदें परंतु भीतर से ज्ञान का भंडार है नीती शास्त्र में आज भी उनके समक्ष कोई नहीं ठहर सकता यह तो उन्हीं की शिक्षा का फल है महादेवी जो आपका पुत्र प्रल्हाद राजा का दाइत्व निभा पाया परंतु मेरी चिंता कुछ और है महादेवी आपकी चिंता है बला अपको क्या चिंता है महादेवी जिस प्रकार एक क्रिशक लहराते हुए खेत को देखकर प्रसन्नत हो जाता है परंतु उसके मन में एक आशंका रहती है कि क्या अगले वर्ष भी खेती युहीं लहराएगी या सूखी रह जाएगी मेरे मन में भी यही आशंका है महादेवी कि प्रलाद की बनाई हुई परंपरा उसकी अगली पीडियों तक बनी रहेगी यह नहीं हाँ मेरा पौतर विरोचन अब युवा होने वाला है देखते हैं वो अपने पिता से कौन से गुन प्राप्त करता है हाँ महादेवी कि प्रलाद की एक परिक्षा ये भी होगी कि जिन आसुरी प्रवृत्यों को उसने बदल दिया क्या वो उन्हें दुबारा उभरने से रोप पाता है क्योंकि पुत्र मुह संसार की सबसे कठिन परिक्षा है माँ हूं धर्ती माँ भगवाज शिविष्णी ने जब मातल एक्ष्मी से कहा कि अधी नई प्यूरी को पिछली प्यूरी के यश संभालने के लिए स्वें भी उन परंपराओं का पालन करना पड़ता है जनके कारण पिछली प्यूरी को यश प्राप्त हुआ था तो मैं समझ गई कि पहलाद की कथा में कोल नया और रुमांचक मेर आने वाला है जिसका संबंद उसके पुत्र से है महराज बनने के उपराम्त पहलाद की म्याय प्येथा की धाग पैठ चुकी थी हर ओर उसके म्याय की चर्चा थी महराने धेती ने उसे तीन संदर पुत्र दिये जिननी सबसे बड़ा पुत्र विरोचन था करता है प्राणाम पिताश्री यशर्ष्वी भववपुत्र मैं तुम्हारी ही पतिक्षा कर रहा था प्राणाम दादीश्री आश्मान भववपुत्र पिताश्री मुझे आपका आदेश मिला कि आप उसे समय मिलना चाहते हैं क्या कोई सेवा है मेरी योगी आग्या दीजिए राजमाता से परामर्श के उपरान मैं इस निश्कष पर पहुंचा हूँ कि तुम्हें युवराज घोशित करने का समय आ गया है पिताश्री इश्वर आपको लंबी आयूदे और मेरे सिर पर आपकी शत्रचाय बनाये रखें किन्तु किन्तु इतनी शिग्रता कि क्या वशकता है मैं आपका पुत्रू यही मेरा सबसे बड़ा सभाग है और आप जैसा न्याय प्रिय व्यक्ति इस असुलोग का समराठ य यह तुम्हारे आज्याकारी और विनम्र होने का प्रमाण है किन्तु जैसे राजा इश्वर का प्रतिनिधी होता है वैसे ही युग्राज राजा का प्रतिनिधी है युवराज हो तो प्रजा को यह विश्वास रहता है कि किसी कारणवश यदि राज्य में राजा उपस्तित नहों तो भी उसका कोई रक्षक उते न्याय दिलाने वाला उपस्तित है कि मजह अत्यांत हर्ष है कि गुरुदेव शुक्रचार्य ने तुम्हें वह समस्त शिक्षा प्रदान की है जो एक राजा बनने के लिए अविश्व होती है इसलिए मैं तुम्हें यवराज घोशित करने में विलंब नहीं करना चाहता हूं पिदाश्री यदि आपका यही और दादी श्री की यही इक्षा है तो मैं इसे स्विकार करता हूं चुक चुक जीयो मेरे पौत्र मैं चानती थी कि मेरा लागला दोलारा पौत्र मेरी इच्छा का आधर करेगा चुक चुक जीयो मेरे लाल यह शश्वी भवव तो जाओ गुरुदेव का अशिर्वाद प्राप्त कर उनसे हमारे और से विनिति करो कि तुम्हारे युवराज होने के समारहों का शुक मुहरत बता दे ताकि इस भव्य समारहों की तैयारियां की जा सके जो आग्या प्रिताश्री देती शुक समाचार को सुनकर अत्यंत प्रसन होगे माते अवश्य पुत्र आये माते रणाम गुरुदेव कि यश श्विभाव तेजस्विभाव कोई विशेस समचार लाय हो शुष यहां गुरुदेव पिताश्री महाराज प्रलाद ने मुझे युवराज घोशित करने के इक्षा कि यह तो बहुत शुक्तामचार है शिश अवश्य अवश्य अब तुम यह राजपत करने के योग हो चुके हो तुमने बहुत थोड़े समय में युद्ध शास और राजनीती में निपरता प्राप्त कर लिए यह सब आपके चरणों की देने गुरुदेव राज-पुत्र युवराज का अंतर जानते हो शिश इसका ग्यान भी आप ही मुझे दे सकते हैं राज-पुत्र के वल राजा के अधिकारों की छत्र चाया में रहता है युवराज के अपने अधिकार होते हैं राज-पुत्र को अधिकार राजा की एक्छा के विना प्रयोग नहीं कर सकता है है परन्टु युवराज है अपने अधिकारों को अपनी इक्छानुसार प्रियोग कर सकता है युवराज बनते ही तुम्हें स्वायम को सामान्य से अलग सामान्य से स्वेश्ट सिद्ध करना होगा इसमरण रहे राजा लगना भी राजा होने की क्रिया का प्रधानंग होता है युवराज के निर्ने उसके अपने होते हैं अपने बल पर होते हैं अपनी शक्ति का प्रतीक होते हैं मेरी शक्ति का स्फ्रोत आप हैं गुरुभेश मुझे जो भी शक्ति मिली है आप ही से मिली हाँ शिष मैंने तुम को वह सारी शक्ति दे दी है वह समस्त ज्यान दे दिया जो मैंने अपने पुत्रों शंड और अमर्ग को देने का निश्य किया था वे दूनों मुझे छोड़का चले गए अब तुम ही मेरे शिश भी हो और पुत्र भी मैं आपका आभारी उखुर देव शिश विरोचन यो राज-राज का संब होता है राजा के उपरांधी नहीं राजा के साथ ही यो राज पर राज का बोज होता है पेरी इच्छा है कि जितना शीग्र संबव हो तुम प्रहलात के कंधों का बोज अपने शक्तिशाली कंधों पर ले लो जाओ मैं शुब मुहरत निकालकर स्वें महराज पहलात के पास जाओंगा जो आग्या गुरुदेव आई शमानगा प्रश्णू तुम्हारे भग्त्र प्रलाद ने मुझसे मेरे पुत्र तो चीन लिये पर उसे क्यात नहीं कि मैं अपनी हार तो शुकार कर सकता हूं पर उसे भूल नहीं सकता हूं तुम देखनों कि विरोचन अपने अधिकारों का प्रयोग किस प्रकार करता है प्रलाद ने जिस प्रकार मेरे पुत्रों से मुझे पराजित करवाया ठीक उसी प्रकार अब मैं भी उसी के पुत्रों से उसे पराजित करूंगा इसके लिए मैंने तीस वर्शों तक पुदिख्शा किये